बाप के मरने के पाद बेटे ने मा को पुराने गर में शोर कर आ गया खुद साल में एक चकर लगा लेता था एक दिन पुराने गर से उसे काल आई कि आपकी वालदा की तबियत बहुत खराब है बेटा गया देखा वालदा की तबियत वाकई में बहुत खराब थी वो मोत के करीब थी बेटे ने पुशा मा मैं तेरे लिए क्या कर सकता हूँ मा बोली बेटा इस पुराने घर में पंखे नहीं है तुम यहां पंखे लगा दो बेटा हेरान और परिशान होके बोला मा अपने इतनी उमर यहां गुजार दी अब मोत के करीब आपने यह फरमाश की मा बोली बेटा मैंने तो अपनी जिंदगी गुजाल ली पर एक डर है कि कल को जब तेरे बचे तुझे यहां शोर कर चले जाएंगे तो तु घर मी बरदाश नहीं कर पाएगा मेरे लाल बेटे ने जब यह पास तुनी तो बेटे के पेरों तले जमी निकल गई वो अपने आपको आज तक माफ नहीं कर पाया दोस्तों मा तब रोती है जब बेटा खाना नहीं खाता और मा आज भी रोती है जब बेटा खाना नहीं देता एक मा से दस बेटे पल जाते हैं मगर दस बेटों से एक मा नहीं पली जाती वा जी वा कुछ याद कर जब तू भचपन में अपने आपका वजन नहीं उठा पाता था और चलते चलते गिर जाता था तो तब तुम्हारी मा तुम्हें संबाज दे थी तुम्हें चलना सिखाती थी और हाँ जब ठंड में रात को तीन चार बजे बिस्तर पर पिशाप करत तो वो तुम्हारी मा अपनी गेरी नींद को शोर कर तुम्हें आराम की नींद सुला देती थी और अगर आज तुम बड़े हो तो मा पर चिला रहे हो उसको बोज समझ रहे शरम नहीं आती ये सब करते हुए अपनी मा के साथ अगर वो चाती तो तुमारा वच्पन में ही गला दबा सकती थी पर वो मा है मा के लिए उसका बचा उसकी जाम से भी ज्यादा प्यार होता है खुद को चाहे कितनी ही तकलीफ हो मा अपनी ओलाद को तकलीफ में नहीं देख सकती दोस्तों आज मेरी आप सबसे रुक्वेस्ट है कि मा के लिए सब को शोर देना लेकिन अगर आज इस वीडियो के बाद भी तुमारी आखें नहीं खुली तो समझ जाना कि तुम्हें के जिन्दा लाश हो और अगर तुम्हें मा के प्यार का इससास हो गया है तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें क्या पता आपके एक शेयर करने पर किसी और के अंदर अभी मा के प्यार का इसास हो जाए। मा के प्यार का इसास हो जाए।